नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Gaurav Junction में। दोस्तों एक और आंकड़ा आ गया वेस्टर्न रेलवे की तरफ से। सबसे पहले विक्रम भाई को thank you बोलेंगे। आ, उनके फ्रेंड ने इस आरटीआई को लगाया और विक्रम जी ने जो है इस आरटीआई को हमारे साथ साझा किया। Thank you so much Vikram ji, आपको मेरी तरफ से और ये जितने भी बच्चे हैं उनकी तरफ से। आरटीआई का रिप्लाई आप लोग देख सकते हैं, तीस नौ का है। और जो बच्चे वेस्टर्न रेलवे से अप्रेंटिस करने की सोच रहे हैं, कर रहे हैं, और जो बच्चे इस जगह से जो है ग्रुप डी का फॉर्म फिल करेंगे, उन बच्चों को यह वीडियो देखना जरूरी है। अब आप सभी जानते हैं अलग-अलग जगहों का आरटीआई लगाकर डेटा को निकालना पड़ता है, क्योंकि, अ, जो जोन है ना, किसी भी जोन पे आप आरटीआई लगाओगे, चाहे सेंट्रल रेलवे पे लगाओ, ये लोग एंटायर डेटा नहीं देते हैं। बहुत कोशिश कर ली, इसी वजह से अलग-अलग जोन पे जाकर, अलग-अलग डिवीज़न पे जाके आरटीआई डालना पड़ता है और इनसे डेटा निकलवाना पड़ता है। आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़, कुछ बच्चों के सवालों के जवाब मैं नहीं दे पा रहा, तो भाई अब सवालों का जो आप लोगों का सिलसिला है वो रुकेगा नहीं। ज्वाइन बटन हमने ऑन कर दिया है, आप लोगों को ज्वाइन बटन भी दिख जाएगा नीचे की साइड पे सब्सक्राइब के बगल में, तो आप लोग उसे चेकआउट कर लेना। और वहाँ पर आने के बाद आप लोगों की हर समस्या का समाधान इंस्टेंट रूप में मेरी, आ, जो है, अगर आप मुझे कॉल करोगे तब भी जो है आप लोगों की समस्या का समाधान मैं कर दूंगा। अब आपको भटकना नहीं पड़ेगा IT और अप्रेंटिस से रिलेटेड। अब आते हैं भैया क्या इसमें पूछा है। In response to your above referred application regarding supply of information which was received in the office, तेरह नौ को ये मिला था इनको। और क्या इसमें पूछा गया question regarding division wise number of apprentice completed in all your establishment from 2018 to 2024, मतलब 24 तक का डेटा मांगा है, 24 का डेटा इन्होंने नहीं दिया है क्योंकि अंडर प्रोसेस है। तो यहाँ पर ये बोल रहे हैं in Western Railway the data for act apprentices who completed the course from 2018 to 24 are as follow. 18 में 1736, 19 में 1527, 2020 में 1865, 21 में 1749, 22 में 2127, 23 में 2179 और 24 का डेटा इन्होंने दिया नहीं है। तो 24 का हम लोग एस्टिमेशन लगा रहे हैं कि अभी जो प्रोसेस में चल रहा है 3000 के आसपास चल रहा है। बाकी जो फॉर्म अभी आप लोगों के लिए आ रहे हैं वो आंकड़ा आप लोगों का अलग है, ठीक है। तो ये इस तरीके का आरटीआई था। और बाकी जो है यहाँ पर thank you बोलूँगा इस भाई को, इन्होंने जो आरटीआई लगाया और जो है बच्चों के साथ साझा किया। बाकी कोई समस्या आती है तो बताना भाई, लेकिन ग्रुप डी का फॉर्म आने से पहले पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, स्पेशली अप्रेंटिस वाले बच्चों से जिन्होंने रेलवे से किया है, आपका नाम, आपका पापा का नाम, आपकी मम्मी का नाम, कोई स्पेस से इशू, कोई लेटर से इशू, अल्फ़ाबेट से इशू, फोटो से इशू, आप प्लीज़ उसको ठीक करवाइए ताकि ग्रुप डी में किसी भी प्रकार की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे आपको दिक्कत ना हो। धन्यवाद।